मैं अपने चैनल STUDENT ADDA LIVE में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि हरियाणा की ये वैकेंसी आने वाली है, जिसके बारे में मैं पूरी जानकारी बता दे रहा हूँ, जिसकी जो है twenty seven thousand two hundred ninety eight post के लिए आने वाली है, ठीक है, जिसमें आपको ग्रुप सी मेल फीमेल दोनों की वैकेंसी आने वाली है। पूरी जानकारी बता दिया हूँ, ठीक है। जैसे कि इसमें जो आपके एप्लीकेशन फ़ी होंगे, इसके पहले मैं इस बारे में मैं जानकारी बता दे रहा हूँ। जैसे कि मेल और फीमेल जो कि नॉन रेसिडेंशियल ऑफ हरियाणा के हैं, उसके लिए सौ रुपये, फीमेल जो हरियाणा रेसिडेंस के लिए हैं ओनली फोर, उसके लिए पचास रुपये। ये दोनों जनरल कैटेगरी के होंगे। जो S C, B C, E W S candidate Haryana के हैं ओनली फोर, उनमें मेल के लिए पच्चीस रुपये और फीमेल के लिए तेरह रुपये। और P W D ex serviceman of Haryana, इसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। पेमेंट मोड जो होगी वो नेट बैंकिंग या ई चालान के माध्यम से कोई भी ब्रांच में S B I, Punjab National Bank, I D B I bank में अवेलेबल होंगे। इसकी इम्पोर्टेंट डेट्स की जानकारी बताना चाहूँगा। जो ये नोटिफिकेशन आई हुई है 30 दिसंबर 2020 को, अप्लाई स्टार्ट की डेट जो है, ऑनलाइन जो डेट अप्लाई होगी जिसके लिंक अवेलेबल हो पाएंगे वो 11 जनवरी 2021 से। ऑनलाइन अप्लाई की लास्ट डेट 10 फरवरी 2021 तक होगी। और इसकी ई चालान के माध्यम से या डिपॉजिट की डेट 13 फरवरी 2020 और सीबीटी एग्ज़ाम जो होगी आपकी ऑनलाइन एग्ज़ाम वो 27 मार्च एवं 28 मार्च दो दिनों इसकी एग्ज़ाम चलेगी। इसमें मिनिमम एज की जानकारी मैं बताना चाहूँगा, जो कि मिनिमम 1 दिसंबर 2020 को 18 इयर्स एवं मैक्सिमम 1 दिसंबर 2021 को 20 को 25 ईयर। एज रिलैक्सेशन जैसे आपको जानकारी भी होगी, ओबीसी में 3 इयर्स के मिलते हैं, उसी प्रकार से आपको एज रिलैक्सेशन दिए जाएंगे। अब इसमें आता है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन में कैंडिडेट को मस्ट है कि टेन प्लस टू या इक्विवेलेंट होनी चाहिए, या जिन्हें इस साल एग्ज़ाम दे रहे हैं वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं हरियाणा एसएससी को, ठीक है। लेकिन एक कंडीशन है कि आप मैट्रिक कर रहे हैं, उसमें हिंदी या संस्कृत एक विषय अनिवार्य है, ये दोनों एक विषय में होनी ही चाहिए, तभी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जैसा कि आप भी देख पा रहे हैं, हिंदी एंड संस्कृत, ठीक है।
एवं मैं और दूसरी जानकारी बताना चाहूँगा। अब इसमें आता है फिजिकल में आपको क्या क्या ज़रूरी है। फॉर मेल के लिए हाइट जो है 170 होनी चाहिए। रिजर्वेशन में जो रहते हैं जैसे एस सी एस टी आ जाते हैं, उनकी 168 होनी चाहिए, ठीक है। और इनके बारे में बताना चाहूँगा चेस्ट के बारे में जो जनरल कैटेगरी के लिए है 83 बिना सीना फुलाए हुए, उसके फुलाने के बाद मिनिमम चार सेंटीमीटर फूलनी चाहिए जो कि 87 होते हैं, ठीक है। फॉर रिजर्व कैटेगरी जिसमें ex serviceman, S C, E W S आते हैं, उनके लिए जो होते हैं 81 सी एम, जो कि आपको फुलाने के बाद 85 होनी चाहिए, यानी फुलाने के बाद चार सेंटीमीटर मिनिमम बढ़नी चाहिए। फीमेल कैंडिडेट के लिए वहीं आ जाते हैं जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ अंठावन सी एम और रिजर्व कैटेगरी के लिए 156, ठीक है। अब वैकेंसी आपको कितने पोस्टों के लिए किन के लिए क्या है इसके बारे में बता दे रहा हूँ, जिसमें मेल कांस्टेबल के लिए जनरल ड्यूटी जो है उसमें फिफ्टी सॉरी पचपन सौ सीटों के लिए वैकेंसी आई हुई है, एवं जनरल कांस्टेबल के लिए, ठीक है, फीमेल कांस्टेबल उनमें ग्यारह सौ पोस्टों के लिए, एवं फीमेल कांस्टेबल जो कि एच ए पी हरियाणा दुर्गा के लिए छः सौ अंठानवे सीटों की वैकेंसी प्राप्त हुई है, ठीक है। जिसका मैं आप अगर नोटिफिकेशन चेक करना चाहेंगे तो मैं आपको नोटिफिकेशन के द्वारा भी मैं चेक कर रहा हूँ, इसके आपको खुद से भी चेक कर पाएंगे। इसके लिए आप हम हरियाणा एसएससी की वेबसाइट पे जाकर के विजिट कर लेंगे, जिसमें आपको नोटिफिकेशन पीडीएफ के रूप में डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। जिसके बाद खुद से भी नोटिफिकेशन में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और इसकी जो आपको बताया गया है कि इसकी एग्ज़ाम कब से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको यहाँ से चेक कर पाएंगे, जिसमें 11 जनवरी 2021 से एग्ज़ाम की डेट दी गई है, किन सीटों के लिए कितने वैकेंसी आई हुई है, सारी जानकारी आप हरियाणा एसएससी के वेबसाइट पे भी जाकर, जैसा कि मैं आपको पीडीएफ के माध्यम से बता रहा हूँ, इसमें जो आपको फिजिकल ट्रेनिंग के यानी फिजिकल जो टेस्ट होगी उसके बारे में बता दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि फिजिकल टेस्ट मेल कैंडिडेट के लिए जो है 2.5 किलोमीटर, जिसकी क्वालिफाइंग टाइमिंग होगी 12 मिनट्स, फीमेल के लिए 1 किलोमीटर होगी जिसमें कि क्वालिफाइंग टाइमिंग होगी 6 मिनट, एवं एक्स सर्विसमैन के लिए 1 किलोमीटर है जिसकी जो है क्वालिफाइंग टाइमिंग होगी 5 मिनट्स, ठीक है। ये सारे कैंडिडेट्स के लिए जो है प्रत्येक पैरामीटर में अलग-अलग डिफरेंट दिए गए हैं जो कि उनको क्वालिफाइंग करने होते हैं, ठीक है।
और सबसे अच्छी बात मैं इसमें बता दे रहा हूँ, फॉर कांस्टेबल पोस्ट के लिए जिन्होंने फॉर्म भरने हैं उनके लिए एक पॉजिटिव है, जिन्हों जिनके पास अगर एनसीसी की सर्टिफिकेट हो जिसमें ए, बी या सी कोई लेवल के हो तो वो अपना एनसीसी सर्टिफिकेट को ज़रूर सबमिट करेंगे, जिसमें कि आपको अलग से थ्री मार्क्स मिलेंगे। एवं एजुकेशन क्वालिफिकेशन में, हायर एजुकेशन में अगर ग्रेजुएट डिग्री किसी भी स्ट्रीम से हो, ठीक है, वो अगर आप भी उनको भी अटैच करते हैं फोर मार्क्स उनमें अलग से। अगर पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री को आप अटैच करते हैं थ्री मार्क्स अलग से आपको मिलेंगे। इन सारी जानकारी के लिए पीडीएफ को मैं आपके लिंक के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसके माध्यम से भी आप जानकारी चेक कर सकते हैं। जानकारी अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे द्वारा नए नए अपडेट्स की जानकारी आपके तक पहुंचते रहें। और हमारे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि मैं आपसे मोटिवेट होता रहूं, इसी प्रकार की नई वैकेंसी की जानकारी आपके आप तक पहुंचाता रहूं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।